नारायण दोस्तों, Akshar plant and planter में आप लोगों का स्वागत है। आज हमने जो टॉपिक रखा है, कुछ कटिंग्स थी, मैंने कुछ प्लांट ग्राफ्ट किए थे, उनके ऊपर के रूट स्टॉक के थे ये पार्ट्स, तो मैंने सोचा क्यों ना इन कटिंग्स को ही ग्रो करें और आज कुछ अलग तरीके से हम लोग ग्रो करते हैं और अहमियत समझें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है कटिंग ग्रो करने में और क्या कुछ अपने को चाहिए होता है कटिंग ग्रो ग्रो करते टाइम, जिससे अच्छे रिजल्ट्स अपने को मिले उसमें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दें और वीडियोस आपको पसंद आते हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। तो वीडियो आज का हम शुरू करते हैं। तो कटिंग से कुछ मैंने परसों काट के रखी थी और काट करके इनके नीचे आप देख रहे होंगे एंटी फंगल लगाया हुआ है, कार्बेंडाजिम मैनकोजेब। आपके पास एंटी फंगल नहीं हो तो रूटनिंग हार्मोन लगा सकते हैं, दालचीनी लगा सकते हैं और एक दो दिन इनको सूखने के लिए अपने को रख देनी है। थोड़ी जितनी मजबूत आप कटिंग लेंगे, थोड़ी सी जैसे वाइट कलर की जो ये हो जाती है, लाइनिंग लाइनिंग जिस पे होती है, वो मजबूत कटिंग होती है। मगर बहुत ऊपर से कच्ची जो बिल्कुल ग्रीन कलर की होती हैं, सॉफ्ट होती हैं, वो उनके अंदर रूटनिंग की पॉसिबिलिटीज़ उतनी ही कम होती है। तो जितना वुडी कटिंग अपनी होएगी और बहुत मोटी नहीं हुई, अपन जैसे मैंने पहले बताया हाथ की उंगलियों से अपन समझ सकते हैं, अंगूठे से ज़्यादा मोटी ना हो और ये छोटी उंगली से ज़्यादा पतली नहीं हो, तो उतनी अपने को कटिंग से ले लेनी है। तो ये कुछ ये कटिंग्स मैंने लेके रखी है और इनको अपन ग्रो करने का तरीका जो है आज हम डिस्कस कर रहे हैं आप लोगों के साथ में, जिसमें रिजल्ट्स जो है बहुत अच्छे आते हैं और मेन जो प्रॉब्लम आती है कटिंग्स को गलने की, वो कटिंग्स को गलने की प्रॉब्लम्स नहीं आती हैं। तो उसके लिए अपने को सबसे पहले क्या करना है, कुछ क्या क्या चीज़ें चाहिए। एक तो कटिंग्स चाहिए अपनी, एक अपने को इस टाइप का पॉट लेना है जिसमें नीचे बड़ा होल हो। कोई भी पॉट आप ले सकते हैं, मिट्टी का पॉट लें सबसे बेस्ट है, प्लास्टिक का आपके पास अवेलेबल हो तो प्लास्टिक का भी ले सकते हैं। इस तरीके के आपके पास धागे हों, कोई भी सिंपल धागे, वो ले लेना है अपने को। और सबसे पहले अपने को क्या करना है दोस्तों, जैसे न्यूज़पेपर अपन ने लिया और न्यूज़पेपर लेकर के और इसको अपने को क्या करना है, लगभग लगभग जो है तीन चार इंच की पट्टियाँ काट लेनी है। जैसे इस पेपर को मैंने फोल्ड किया तो इसके अंदर जो है ये तीन चार इंच की अच्छी पट्टियाँ निकल जाएंगी और इनको अपने को क्या करना है, लंबी लंबी फाड़ लेनी है इन पट्टियों को। अपने क्या है दोस्तों, मेन प्रॉब्लम रॉटिंग की होती है और रॉटिंग जो है मेनली मिट्टी से ज़्यादा आती है। जो मिट्टी में अगर आपने कटिंग्स ग्रो कर ली तो फंगस आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा मिट्टी में रहती है। तो इस तरीके का अपन आज सेटिंग कुछ करेंगे कि जिससे अपने को मिट्टी का जो है कम से कम अपने पॉट्स में लगे। दूसरा, रॉटिंग आने की सबसे मोटी जो समस्या आती है वो समस्या आती है अपने पानी भरे रहने की वजह से। अगर कंटिन्यूस कटिंग्स के ऊपर पानी लगा ही रहेगा और गमले में पानी भरा ही रहेगा तो वो भी एक बड़ा कारण होता है जिसकी वजह से जो है आपकी कटिंग्स के अंदर रॉटिंग आती है। तो अपन ये टेक्निक से अभी शुरू कर लिए।
तो दोस्तों ये पूरे लंबी लंबी न्यूज़पेपर की अपन ने कटिंग्स काट ली हैं, लगभग तीन इंची की हैं, तीन से चार इंची की, और इसको बीचों बीच अपने को और दो दो पीस इसके अपन कर लेंगे। इसके भी जो हैं बराबर बराबर अपने पीस अपन ने कर लिए और इनको रख लेते हैं पीस करके। और अपने को क्या करना है, सिंपली ये कटिंग को अपने को लेना है और ले करके और इसके आधे सेंटर में अपन रख लें, आधी आध जो अपनी कटिंग ये जो है न्यूज़पेपर उसके आधे सेंटर में अपन ने रखा और इसके ऊपर अपन इसको रैप कर देंगे इस तरीके से। रैप अपन ने ये कर दिया न्यूज़पेपर इसके ऊपर और रैप करके और यहाँ पे जो है एक धागे का अपन ने टुकड़ा लिया और यहाँ पे बांध देंगे। ये बांध करके और बस गांठ भी देने की ज़रूरत नहीं, सिंपली हाथ से घुमा देना है और रखते जाएंगे साइड में। और इन सभी को जो है अपन इसी तरीके से जो है इसके ऊपर जो है न्यूज़पेपर अपना रैप कर लेंगे। ये बांध देंगे इसमें। तो इस तरीके से दोस्तों ये अपन ने रैप कर लेंगे, सभी को रैप करके और अपन आगे कंटिन्यू करते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप देख रहे होंगे इन सभी को जो है हमने रैप कर लिया है नीचे नीचे न्यूज़पेपर से और धागे से टाई भी कर लिया है सभी कटिंग्स को। अब अपने को क्या करना है, जो पॉट है इसके अंदर सीधे इनको अपने को प्लेस कर लेनी है इस तरीके से सभी कटिंग्स को। तरीके से जो है ये सारी अपन ने पॉट्स में कटिंग सीधी सीधी खड़ी कर ली। और खड़ी करने के बाद में क्या है, इसमें अपन पानी दे देंगे। आराम से इनको सीधा रखना है अपने। अब इसके फ़ायदे जैसे अपन इसके अंदर सिंपली जो अपना तरीका है पानी देने का, ये अपन ने पानी दे दिया और ये सारी जो कटिंग्स के न्यूज़पेपर हैं ये गीले हो गए। तो दोस्तों इस तरीके से जो है अपन ने कटिंग्स के ऊपर जो न्यूज़पेपर रैप किया था वो भिगो दिया है। अब इससे फ़ायदे की अपन बात करें, पहला फ़ायदा क्या होगा कि बहुत ज़्यादा जो है पानी न्यूज़पेपर क्या करता है, पानी को होल्ड करके रखता है। होल्ड करके रखेगा तो एक तो क्या बहुत ज़्यादा जो है इसमें पानी भरा हुआ नहीं रहेगा। दूसरा, फंगस मिट्टी से ज़्यादा आता है तो इसमें मिट्टी अपन ने काम में नहीं ली। तीसरा, इसमें जो है आप सरी में खूब सारे न्यूज़पेपर होने की वजह से क्या होगा, एक ह्यूमिड सा एनवायरनमेंट अंदर बना रहेगा और इसको अपन जो है ऐसी जगह रखेंगे जो थोड़ा ह्यूमिड एरिया हो और जहाँ छाएँ आती हो। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप कटिंग्स ग्रो करेंगे तो आपकी कटिंग्स के मरने की पॉसिबिलिटी कम रहेगी और आपकी कटिंग्स जो है अच्छी अच्छी बढ़िया ग्रो करेंगी। और कोई भी आपके adenium की हैं, फेंकने से अच्छा है उनको आप एक अच्छे प्लांट में डेवलप करें। और <coughs> अगर बड़े पत्ते ऊपर आए हुए हों तो बड़े पत्तों को ज़रूर हटा दें। ये नई ग्रोथ को अपने को डिस्टर्ब नहीं करना है कि नई ग्रोथ को भी अपन तोड़ दें। ये नई ग्रोथ जो है कटिंग्स को सर्वाइव करने में बहुत हेल्प करेगी। और जब इसके अंदर अपने को 10-15 दिन बाद में रूट्स अपने को दिखने लग जाएं, अपन चाहें तो एक दो कटिंग को 10 एक दिन बाद में खोल के देख लें और अपने को लगे कि रूट्स में कटिंग मतलब कटिंग्स में रूट्स आ गई हैं तो अपन उनको अच्छे पॉट में शिफ्ट कर दें वेल ड्रेन सा मीडिया लेके। और अगर रूट्स नहीं आई हो तो वापस अपन रैप करके देख लें और टाइम टू टाइम इनको चेक करते रहें कि कोई ख़राब तो नहीं होगी। वैसे इस प्रोसीजर से जो है ख़राब होने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत कम रहती हैं। तो दोस्तों एक छोटा सा वीडियो था, मेरे को लगा ये कटिंग्स को फेंकने से अच्छा आप लोगों को मैं बताऊं कि एक नए तरीके से जो है अपन कटिंग्स को कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and plant आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।